सफल सेलिंग का मनोविज्ञान, Brian Tracy, Hindi audio book dot com. बिक्री का आंतरिक खेल। आप जो चीज़ चाहते हैं, उसकी कल्पना करें, इसे देखें, इसे महसूस करें, इसमें यकीन करें, अपना मानसिक ब्लूप्रिंट बनाएँ और इसे साकार करना शुरू कर दें। रॉबर्ट कॉलियर। जब तक बिक्री नहीं होती, तब तक कोई चीज़ नहीं होती। सेल्स पीपल हमारे समाज के सबसे महत्वपूर्ण लोग हैं। बिक्री के बिना हमारा पूरा समाज थम जाएगा। व्यवसाय ही हमारे समाज में दौलत के एकमात्र सच्चे निर्माता है। व्यवसाय ही सारे प्रोडक्ट और सेवाएँ उत्पन्न करते हैं। व्यवसाय ही सारे मुनाफे और दौलत का निर्माण करते हैं। व्यवसाय ही सारे वेतन और लाभों का भुगतान करते हैं। किसी भी शहर, राज्य या देश में व्यावसायिक समुदाय का स्वास्थ्य उस भौगोलिक क्षेत्र में जीवन की गुणवत्ता और लोगों के जीवन स्तर का मुख्य निर्धारक होता है। सेल्स पीपल किसी व्यवसाय के सबसे महत्वपूर्ण लोग होते हैं। बिक्री न हो तो सबसे बड़ी और सबसे प्रगतिशील कंपनियाँ भी बंद हो जाएँगी। बिक्री पूंजीवाद के इंजन के स्पार्क प्लग की तरह है। सेल्स समुदाय की सफलता और पूरे देश की सफलता के बीच एक सीधा संबंध होता है। बिक्री का स्तर जितना ज़्यादा ऊँचा होता है, वह उद्योग या क्षेत्र उतना ही ज़्यादा सफल और लाभदायक होता है। सेल्स पीपल की वजह से ही सभी स्कूलों, अस्पतालों, निजी और सार्वजनिक धर्मार्थ संगठनों, पुस्तकालयों, पार्क्स और सभी अच्छी चीज़ों के लिए पैसा मिलता है, जो हमारे जीवन स्तर के लिए अत्यंत आवश्यक है। सेल्स पीपल अपनी बिक्री और सफल कंपनियों द्वारा उत्पन्न मुनाफे व टैक्स के ज़रिए सभी स्तरों पर सरकार के खर्चों का भुगतान करते हैं। सारे कल्याणकारी कार्यक्रमों, बेरोजगारी बीमा, सामाजिक सुरक्षा, मेडिकेयर और अन्य लाभों के लिए भुगतान करते हैं। सेल्स पीपल हमारी जीवन शैली के लिए अनिवार्य है। हमारे सारे वित्तीय बाजारों का बिक्री से संबंध होता है, जिनमें शेयरों, बॉन्ड और कमोडिटी के भाव तथा वर्तमान ब्याज दरें शामिल हैं। पेशेवर सेल्स पर्सन के रूप में आप हमारे समाज में अति महत्वपूर्ण हैं। इकलौता सवाल यह है, आप कितनी अच्छी तरह बेचते हैं? पहले के जमानों में बिक्री को घटिया पेशा माना जाता था। कई लोगों को यह बताने में शर्म आती थी कि वे सेल्स लाइन में है। सेल्स पीपल के खिलाफ समाज में एक आम पूर्वाग्रह था। यह नज़रिया तेज़ी से बदल रहा है। आज सबसे अच्छी कंपनियों के पास सबसे अच्छे सेल्स पीपल होते हैं। दूसरी सबसे अच्छी कंपनियों के पास दूसरे सबसे अच्छे सेल्स पीपल होते हैं। तीसरी सबसे अच्छी कंपनियाँ कारोबार के बाहर जाने की राह और कगार पर होती हैं। संसार के सभी सबसे सफल संगठन बेहतरीन बिक्री संगठन है। सैकड़ों विश्वविद्यालय तथा पेशेवर बिक्री के कोर्स कराते हैं, जो पहले की तुलना में एक भारी परिवर्तन है। कई युवा कॉलेज से निकलते ही तुरंत बड़ी कंपनियों में बिक्री वाले पदों पर जाना चाहते हैं। फॉर्चून 500 कंपनियों के जितने सीईओज बिक्री के क्षेत्र से आए हैं, उतने कंपनी के किसी दूसरे हिस्से से नहीं आए हैं। ह्यूलेट पैकर्ड की प्रेसिडेंट और सीईओ कार्ली फियोवेना आज अमेरिका की सबसे शक्तिशाली व्यावसायिक महिला है। स्टैनफोर्ड में मध्ययुगीन इतिहास में डिग्री हासिल करने के बाद वे एटीएनटी में बिक्री का काम करने लगी और उन्होंने ऊपर का रास्ता तय किया।
जीरोक्स की प्रेसिडेंट पैट मैकहेली ने भी बिक्री करके ही अपना रास्ता बनाया था। संसार की कई शीर्षस्थ कंपनियों के मुखिया पहले सेल्स पीपल रह चुके हैं। आपको सेल्स प्रोफेशनल के रूप में खुद पर गर्व होना चाहिए। बेचने की आपकी योग्यता आपको ऊँची आमदनी और नौकरी की आजीवन सुरक्षा प्रदान करती है, चाहे अर्थव्यवस्था में कितने ही परिवर्तन हो जाएँ, शीर्षस्थ सेल्स पीपल की ज़रूरत हमेशा रहेगी। चाहे कितनी ही कंपनियाँ और उद्योग पुराने या लुप्त हो जाएँ या कारोबार से बाहर चले जाएँ, अच्छे सेल्स पीपल हमेशा ऊँची मांग में रहेंगे। बिक्री में उत्कृष्ट होने पर आप हर वह वित्तीय लक्ष्य हासिल कर सकते हैं जो आप अपने लिए तय करते हैं। अमेरिका में चौहत्तर प्रतिशत स्वनिर्मित मिलेनियर उद्यमी है, जो अपना खुद का कारोबार शुरू और खड़ा करते हैं। वे किसी ऐसे प्रोडक्ट या सेवा का विचार सोचते हैं, जिसे कोई दूसरा प्रदान नहीं कर रहा है, या फिर वे महसूस करते हैं कि वे उसे प्रतिस्पर्धाओं से ज़्यादा अच्छी तरह प्रदान कर सकें। अंततः वे अपना कारोबार शुरू कर देते हैं। बेचने की योग्यता ही उद्यमी के रूप में सफलता की सबसे महत्वपूर्ण योग्यता है। बाकी हर योग्यता की कमी तो किसी दूसरे को नियुक्त करके पूरी की जा सकती है, लेकिन बेचने की योग्यता किसी कंपनी की सफलता या असफलता तय करने वाले मुख्य घटक होते हैं। आज सेल्स पीपल अमेरिका में सबसे ज़्यादा भुगतान पाने वाले लोगों में से एक हैं। वे प्राय डॉक्टरों, वकीलों, आर्किटेक्ट और ऊँची ऊँची शैक्षणिक उपाधियों वाले लोगों से ज़्यादा कमाते हैं। बिक्री में आपकी आमदनी की कोई ऊपरी सीमा नहीं है। यदि आपको सही प्रशिक्षण मिला है, यदि आप योग्य हैं और सही बाज़ार में सही प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो आप कितना पैसा कमा सकते हैं, इसकी कोई सीमा नहीं है। बिक्री ही हमारे समाज में ऐसा एकमात्र क्षेत्र है, जहाँ आप बहुत कम योग्यता और प्रशिक्षण से शुरू कर सकते हैं। किसी भी पृष्ठभूमि से इसमें प्रवेश कर सकते हैं और तीन से बारह महीनों में बेहतरीन आजीविका कमा सकते हैं। जब मैंने बेचना शुरू किया तो किसी ने मुझे पैरेतो सिद्धांत के बारे में बताया, जिसे 80-20 का नियम भी कहा जाता है। उन्होंने कहा 20 प्रतिशत शीर्षस्थ सेल्स पीपल 80 प्रतिशत पैसा कमाते हैं और तलहटी के 80 प्रतिशत सेल्स पीपल सिर्फ़ 20 प्रतिशत पैसा कमाते हैं। वाह, मैं युवा था और इससे मेरी आँखें वाकई खुल गई। मैंने उसी समय एक निर्णय लिया कि मैं शीर्षस्थ 20 प्रतिशत में पहुंचकर दिखाऊँगा। बाद में मुझे पता चला कि यह मेरे जीवन के सबसे महत्वपूर्ण निर्णयों और क्रांतिकारी परिवर्तनों में से एक था। आपका लक्ष्य शीर्षस्थ 20 प्रतिशत में शामिल होने का फैसला करना है और फिर वहाँ पहुँचने का तरीका सीखना है। पैरेतो सिद्धांत शीर्षस्थ 20 प्रतिशत सेल्स पीपल पर भी लागू होता है। यह कहता है कि शीर्षस्थ 20 प्रतिशत समूह में जो भी शीर्षस्थ 20 प्रतिशत है, यानी शीर्षस्थ 4 प्रतिशत, वे 20 प्रतिशत वाले उस समूह में 80 प्रतिशत पैसा कमाते हैं।
वाह, हर बड़े बिक्री बल में सौ में से चार पाँच लोग इतनी बिक्री करते हैं और इतना ज़्यादा पैसा कमाते हैं जितना कि बाकी सभी मिलकर भी नहीं कमाते हैं। शीर्षस्थ 20 प्रतिशत में और बाद में शीर्षस्थ चार प्रतिशत में पहुँचने का एक बहुत अच्छा कारण है। आपको दोबारा कभी पैसे की चिंता नहीं करनी होगी या नौकरी की सुरक्षा को लेकर तनाव में नहीं रहना होगा। रोज़गार को लेकर कभी आपकी नींद नहीं उड़ेगी। शीर्षस्थ 20 प्रतिशत या इससे भी ऊपरी समूह के लोग हमारे समाज के कुछ सबसे सुखी लोग होते हैं। दूसरी ओर तलहटी के 80 प्रतिशत लोग पैसे की हमेशा चिंता करते रहते हैं। आज हमारा समाज जितना संपन्न है, उतना मानव इतिहास में पहले कभी नहीं रहा है। लेकिन विडंबना देखें, इस समाज में रहने वाले ज़्यादातर लोग ज़्यादातर वक्त पैसे की चिंता करते हैं। वे सुबह पैसे संबंधी समस्याओं के बारे में सोचते हुए जागते हैं। वे दिन भर सोचते हैं कि उनके पास कितना कम पैसा है। जब वे शाम को घर लौटते हैं तो वे अक्सर पैसे के बारे में बात और बहस करते हैं और इस बारे में भी अफसोस करते हैं कि हर चीज़ कितनी महँगी हो गई है। यह जीने का कोई अच्छा तरीका नहीं है। इस पुस्तक का उद्देश्य आपको वहाँ पहुंचाना है। आप आज जहाँ हैं, वहाँ से यह पुस्तक आपको वहाँ ले जाएगी, जहाँ आप भविष्य में पहुँचना चाहते हैं। इसका उद्देश्य आपको अपने उद्योग में सबसे ज़्यादा भुगतान पाने वाले लोगों में से एक बनना है। यदि किसी उद्योग में शीर्षस्थ 20 प्रतिशत लोग 80 प्रतिशत पैसा कमा सकते हैं और किसी उद्योग में शीर्षस्थ 20 प्रतिशत कंपनियाँ 80 प्रतिशत मुनाफा कमा सकती है तो उन व्यक्तियों और संगठनों में ऐसे कौन से अलग गुण होते हैं जिनकी वजह से यह अविश्वसनीय फ़र्क पड़ता है? निष्कर्ष यह है कि उन्होंने अपने क्षेत्र में विजेता धार विकसित कर ली है। विजेता धार की अवधारणा 21वीं सदी के सबसे महत्वपूर्ण प्रबंधन और बिक्री विचारों में से एक है। यह सिद्धांत कहता है, योग्यता में छोटे अंतर परिणामों में विशाल अंतर की ओर ले जाते हैं। शीर्षस्थ प्रदर्शन करने वालों और औसत या दोयम प्रदर्शन करने वालों के गुणों या योग्यता में भारी अंतर नहीं होता। अक्सर यह तो बस मुट्ठी भर छोटी छोटी चीज़ें होती है, जिन्हें लगातार और बार बार अच्छी तरह किया जाता है। आपको तो बिक्री के हर मुख्य परिणाम क्षेत्र में बस थोड़ा सा बेहतर और अलग बनना है, ताकि इससे आपकी आमदनी में असाधारण अंतर आ जाए। कुछ विशेषताएँ सफल सेल्स पीपल को।